तो Namaskar dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे channel spark easy में। दोस्तों आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं english 50 marks का on letter writing chapter का क्वेश्चन आंसर। तो सबसे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने इसका समरी पार्ट नहीं देखा है तो आप channel पे जाइए और सबसे पहले समरी पार्ट देखिए, उसके बाद आप ये video आगे कंटिन्यू कीजिए। अगर आपने कहीं से भी पढ़ रखा है ये चैप्टर तो वेल एंड गुड, आप आगे बढ़ सकते हैं। देखिए इस चैप्टर के राइटर हैं A.G. Gardiner, तो आपको ये नाम भी याद रखना है, एक नंबर के क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, मैंने आपको बता रखा है पहले भी। चलिए video में आगे बढ़ते हैं। देखिए video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि english 50 marks का पोएट्री सेक्शन पूरा कवर हो चुका है इस channel पे, तो आप जाकर इन सब वीडियोस को भी देख सकते हैं। चलिए सीधा क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन बोला जा रहा है कि what did Bill find so difficult, Bill ने क्या मुश्किल पाया। अब देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बिल और सैम, कौन? बिल और सैम दोनों भाई रहते हैं, बिल और सैम, और दोनों, दोनों ही सैनिक रहते हैं, सोल्जर रहते हैं। और सैम बिल को रेलवे स्टेशन में छोड़ने जाता है क्योंकि बिल को अपने कैंप पे वापस जाना रहता है, वो बीमारी की वजह से पहले घर आया हुआ रहता है। तो उस समय इन दोनों के बीच में पत्र लेखन को लेकर कुछ बातचीत होती है। उसी के दौरान बिल कहता है कि it was very difficult for him to write letter. Bill के लिए पत्र लिखना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल कार्य बन जाता है। After starting the letter in no time he found himself devoid of ideas. जैसे ही बिल पत्र लिखना शुरू करता है उसके पास कोई और आइडियाज नहीं बचते हैं जिसको वो अपने लेटर में, पत्र में एक्सप्रेस कर सके। So he could not proceed further and could not complete the letter. इसलिए वो आगे नहीं बढ़ पाता है और अपने पत्र को कंप्लीट नहीं कर पाता है। और ऐसा तब उसके साथ होता है जब वो अपनी माँ को पत्र लिख रहा होता है या फिर अपनी पत्नी को पत्र लिख रहा होता है। और ये जो चीज़ें हैं ये सिर्फ बिल के साथ ही नहीं, ये सैम के साथ और, और भी जो यंगस्टर हैं जो उनके एज के हैं उन सभी के साथ होता है, ऐसा आपके लेखक A.G. Gardiner जी बताते हैं। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दूसरे क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि why was Bill no longer fighting at the front line, Bill अब फ्रंट लाइन पे क्यों नहीं लड़ रहा था। देखिए बोला जा रहा है कि Bill had been twice at the front and was now home on sick leave. देखिए बोला जा रहा है कि बिल दो बार पहले फ्रंट लाइन पे रह चुका है, लड़ चुका है वहां से, लेकिन अभी वो बीमार हो चुका है इसलिए वो अब आगे नहीं लड़ रहा है। He was no longer, यहाँ पे होगा, आप लोग सुधार लीजिएगा, he was no longer fighting at the front line, अब वो फ्रंट लाइन पे नहीं लड़ रहा है। ये सिंपल सा सवाल था, सिंपल सा आंसर था, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। Why do some people have difficulty in writing letter, कुछ लोगों को पत्र लिखने में कठिनाई क्यों होती है। देखिए ये क्वेश्चन आपका 2016 में, 2013 में और 2011 में पूछा जा चुका है। तो ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा ही पूछे जाते हैं और रिपीट होते हैं आपके बिहार बोर्ड में, तो ऐसे क्वेश्चन पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। बोला जा रहा है कि कुछ लोगों को पत्र लिखने में कठिनाई क्यों होती है, तो देखिए most people who for the first time in their life want to write a letter and discover that they have no gift of self expression. कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पहली बार पत्र लिखना तो चाहते हैं लेकिन उनके पास ऐसी एबिलिटीज नहीं होती है, उनके पास अपने आप को सेल्फ एक्सप्रेस करने की गिफ्ट उनको भगवान के द्वारा नहीं मिल पाती है, तो इस कारण उनको पत्र लिखने में कठिनाई होती है। They can not express the atmosphere in which they live. और जैसी परिस्थिति में वो रह रहे हैं, जैसे वातावरण में रह रहे हैं, वैसे वातावरण को वो पत्र में लिख कर वहाँ पे नहीं दिखा पाते हैं, एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। That is why some people have difficulty in writing letters. और यही कारण है कि कुछ लोगों को सेल्फ एक्सप्रेशन ना होने के कारण पत्र लिखने में कठिनाई होती है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पे देखिए, why was letter writing done more carefully in the past. अतीत में पत्र लेखन को अधिक सावधानी से क्यों किया गया? देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका 2020 में, 2014 में, 2012 में और 2009 में पूछा जा चुका है। तो आपको ऐसे क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं आपके बिहार बोर्ड के एग्जामिनेशन में। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या है। देखिए, the letter writing according to the author A G Gardiner was done more carefully in the past. A noted person like Carlyle and Keats were excellent letter writers. They poured their feeling in the letter. Since the delivery of letter was a time consuming और costly affair, the letter writers try to pour their heart in their letters. देखिए इसमें बताया जा रहा है कि जो पहले letter writing होता था, पत्र लेखन होता था, वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता था, उसको पोस्ट करने में काफ़ी ज़्यादा पैसे लगते थे, और जो उसका डिलीवरी टाइम था, जैसे कि लेटर को पहुंचाना एक जगह से दूसरे जगह में, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा समय लगता था, करीबन एक महीने तक लग जाता था। तो इसी के कारण लोग बहुत ज़्यादा सावधानी से पत्र लिखते थे, अच्छे से लिखते थे, क्योंकि उसका पोस्टिंग कॉस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा है, उसका जो दाम है पोस्ट करने का वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए लोग सोचते थे कुछ अच्छा लिखा जाए, एक अच्छा लेटर लिखा जाए जिससे पढ़ने वाले को खुशी मिले। और जो कार्लाइल और कीट्स जैसे लोग होते थे वो बहुत ही एक्सीलेंट राइटर्स होते थे, बहुत ही अच्छे से पत्र लिखते थे। वो अपने दिल को उस पत्र में निकाल कर रख देते थे और पढ़ने वालों को ऐसा लगता था कि जो पत्र लिखने वाला है वो उनके सामने से कुछ उन्हें कह रहा है, ऐसा लगता था। और आज क्या हो रहा है देखिए, the art of letter writing in modern time has been killed by penny post and modern hurry. और आज जैसे ही पत्र लेखन में जो पोस्टिंग कॉस्ट है वो कम हो गया है लेटर को पोस्ट करने के, तो इस कारण से आज पत्र लेखन को उतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। आज लगभग पत्र लेखन मर ही चुका है। आजकल हम लोग व्हाट्सएप वगैरह पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। Hence letter writing was done more carefully in the past. और इसलिए लोग पहले बहुत ही ज़्यादा सावधानी से पत्र लिखा करते थे और एक अच्छा पत्र लिखा करते थे। आजकल वैसे पत्र नहीं आते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे पांचवा नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि how did the Dalesman avoid the postal charger. Dalesman डाक का शुल्क कैसे बचा लेता था? तो ये जो क्वेश्चन है आपका ये 2018 में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि डिक्वेंसी बताते हैं कि कुछ 100 साल पहले जो पोस्टल चार्जेस हैं वो बचा लिए जाते थे। वो कैसे होता था, जब पत्र लेकर जब डाकिया वाला आता था दरवाजे पे, तो एक गरीब माँ होती थी या कोई भी है वहां पे उस पत्र को रिसीव कर ले रहा है और उसके बाद वो एक झलक अपने एड्रेस पे देख रहा है कि कहाँ से ये लेटर आया है, और उसके बाद उस पत्र पे वो किसी तरह का साइन खोज रहा है जिससे वो पता चल जाए कि भेजने वाला जो व्यक्ति है वो सुखी है। और उस साइन को देखने के बाद वो जो पत्र होता था वो वापस जो गरीब माँ या फिर रिसीव करने वाला जो भी हो वो वापस पोस्टमैन को दे देता था बिना खोले हुए। इस तरह से वो पोस्टल चार्जेस को बचा लिया करते थे, क्योंकि जो पर्सन होते थे जो रिसीव करते थे उन्हें वहाँ पे पैसा पे करना पड़ता था और इस कारण से उन्होंने जब लेटर को रिसीव ही नहीं किया तो उन्हें पैसा नहीं देना पड़ रहा। इस तरह से पैसे बचा लिए जाते थे डेल्समैन के द्वारा। तो चलिए छठा नंबर क्वेश्चन देखते। तो देखिए यहाँ पे छठा नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि what has finally help to destroy the art of great letter writing. आखिरकार महान पत्र लेखन की कला को नष्ट करने में किसकी मदद मिली? आखिर ऐसी कौन सी चीजें थी जिसके कारण पत्र लेखन कम हो गया या फिर वो बर्बाद हो गया, आजकल कोई पत्र ज्यादा नहीं लिखता। तो modern means of communication like telegraph, telephone और टाइपराइटर जैसे चीजें जब सामने आए तो इस कारण से जो पत्र लेखन की जो कला है वो कम हो गया और लोग पत्र लिखना भूल गए या फिर छोड़ दिए। तो इस तरह से आपका जो छठा नंबर क्वेश्चन है ये भी कंप्लीट हो जाता है। मुझे उम्मीद है कि आपको इसका आंसर समझ में आ गया होगा। तो चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे सातवां नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि what kind of things could Bill have talked about in his letter. Bill ने अपने पत्रों में किस तरह की बातें की होंगी? In his letter Bill could have talked about the blister he got on his heel. Blister का मतलब छाला होता है, तो यहाँ पे हो सकता है कि बिल ने अपने पत्र में बोला हो कि जब वो बैटल ऑफ मॉन्स से, जब वो एक लड़ाई से लौट रहा होता है तो वहां पे उसके पैर में छाले पड़ जाते हैं और वो कैसे स्मोक के लिए तड़प जाता है। And how he marched and marched until he felt asleep marching. और अपने पत्र में वो ये भी बताता है कि कैसे वो चलते चलते तब तक चलते रहता है जब तक कि वो सो ना जाए। And how he lost his pal. Pal का मतलब यहाँ पे फ्रेंड बोल लीजिए या फिर जो आपके सैनिक दल में जो सहपाठी है उसको समझ लीजिए। तो कैसे वो अपने पैल को लेक कैटियो में, अ, खो देता है, लड़ाई में वहां पे खो देता है। And how his boot sole dropped at Meaux, और कैसे उसके जूते मियोक्स में गिर जाते हैं। तो देखिए इस तरह की बातें यहाँ पे की गई हैं जो कि बिल ने अपने पत्रों में हो सकता है लिखा होगा। तो चलिए सात आठवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए यहाँ पे आठवां नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है कि what trick did Carlyle have to perfection. Carlyle के पास परिपूर्णता के लिए क्या ट्रिक था? बेसिकली यहाँ पे पूछा यह जा रहा है कि जब कार्लाइल अपना पत्र लिखा करते थे कि उनके पास ऐसे कौन सी ट्रिक थी कि वो एक परफेक्ट पत्र, वो एक परफेक्ट लेटर लिख पाते थे। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि Carlyle had the trick to perfection while letter writing. जब कार्लाइल लिखा करते थे तो उनके पत्र में एक परफेक्शन वहां पे नजर आती थी कि कितने अच्छे से जो पत्र है वो लिखा गया है। Whenever he write a letter he wrote simple things about friends and family. और जब भी वो पत्र लिखा करते थे तो वो अपने दोस्तों के बारे में, अपने परिवार के बारे में बहुत ही आसान चीजें, सामान्य चीजें लिखा करते थे। In his letters he describe the character so perfectly that the reader find them alive in front of him. और, अ, वो किसी भी कैरेक्टर को, किसी भी पात्र को इस तरह से दर्शाते थे कि जो कैरेक्टर है वो उन्हें जीवित, अ, पढ़ने वाले के सामने नजर आता था। Carlyle had the wonderful gift of self expression. और ऐसा इसलिए वो कर पाते थे क्योंकि उनके पास एक बहुत ही महत्वपूर्ण गिफ्ट था और वो था सेल्फ को एक्सप्रेस करना, मतलब अपने आप को एक्सप्रेस करने की शक्ति। तो ये कार्लाइल और जॉन कीट्स जैसे लोगों के पास था, तो इसलिए इनके जो लेटर्स होते थे उनमें बहुत ही परफेक्शन होती थी, परिपूर्णता होती थी।
तो चलिए हम लोग नौवां नंबर क्वेश्चन समझते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन बोला जाए कि what feature of Keats character is mention, Keats के किस विशेषता का उल्लेख किया गया है। Keats emotion and feeling for his family were revealed in his letter. A letter written by Keats destroy distances, continue the personal talk and preserve one's presence in absence. देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि किट्स अपने परिवार को जब लेटर पत्र लिखा करते थे तो वहाँ पे उनकी जो फीलिंग्स होती थी उसका यहाँ पे खुलासा किया गया है उनके पत्र में, और उनका जो पत्र होता था वो दूरियों को कम कर देता था। दो लोगों के बीच का जो डिस्टेंस होता था वो पत्र के द्वारा कम किया जाता है, और वैसे ही जॉन कीट्स के पत्र में दिखता था, वो उनका पत्र दूरियों को कम करता था और उसमें कुछ पर्सनल बातें की जाती थी, और ऐसा लगता था उनका पत्र पढ़ने के बाद कि कोई भी व्यक्ति जो यहाँ पे नहीं है अगर उसके बारे में उनके पत्र में लिखा गया है तो वो भी हमारे सामने ही है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे दसवें नंबर क्वेश्चन में बोला जा रहा है जो कि आपके चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, what is the difference between a good essay and a good letter. एक अच्छे निबंध और एक अच्छे पत्र में क्या अंतर है। The difference between a good essay and a good letter is that good essay is ordered and elaborate. जो आपका गुड एसे यानी कि जो अच्छे निबंध होते हैं वो एक ऑर्डर्ड वे में लिखे जाते हैं और विस्तार पूर्वक लिखे जाते हैं, लेकिन whereas a good letter is simple, और जो लेटर होते हैं वो बहुत ही सामान्य भाषा में लिखे जाते हैं, बहुत ही आसान रहते हैं। And one written in natural conversational way, और उनकी जो लिखने की जो पद्धति होती है, जो शैली होती है, वो बहुत ही आसान भाषा में लिखे जाते हैं। आम बोलचाल की भाषा में पत्र को लिखा जाता है ताकि जो दूसरा पढ़ने वाला बंदा है उसे समझ में आ सके। तो देखिए इस तरह से आपका ये चैप्टर का जो क्वेश्चन आंसर है वो समाप्त होता है। तो अगर आपने इसका समरी पार्ट नहीं देखा और ये वीडियो आप देख रहे थे तो हो सकता है आपको वीडियो नहीं समझ में आया हो, तो आप इस चैनल पे जाइए और इसका समरी पार्ट भी देखिए। मैं इसका लिंक आपको आई बटन में दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो जाइए आप उस वीडियो को भी देख लीजिए। और साथ ही साथ इसके जो पहले के चैप्टर हैं वो भी समाप्त किए जा चुके हैं इस चैनल पे, तो आप उसको भी जाकर विजिट करके देख सकते हैं। और पोएट्री सेक्शन भी आपका खत्म हो चुका है english 50 marks का, तो जाइए और पढ़िए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।